बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल learning with waseem. आज हम अपने इंग्लिश language course के सिलसिले के नए लेक्चर के साथ हाज़िर हुए हैं। आज के हमारे लेक्चर का मौजू है futurecontinuoustense. Futurecontinuoustense के अंदर हम इस तरीके के सेंटेंसेस बनाते हैं, या futurecontinuoustense ऐसा टेंस होता है जिसमें आने वाले ज़माने के अंदर जब बात की जा रही हो तो उस वक्त किसी एक्शन के कंटिन्यू होने के, जारी होने के बारे में बताया जाए। लेकिन मैं ये भी बता दूं, बाज़ दफ़ा प्रेजेंट के अंदर ही कुछ फ़िक्रे ख़याल की सूरत में जो कहे जाते हैं कि वो गाड़ी चला रहा होगा या उसने अंगूर खाए होंगे, तो ये प्रेजेंट में भी बाज़ दफ़ा आ जाता है, लेकिन ये ट्रांसलेट Future Continuous के फार्मूला के तहत ही होते हैं। हम एक्टिव और पैसिव को चूँकि साथ लेकर चल रहे हैं, लेकिन आज वाले लेक्चर में हमारे पास पैसिव नहीं होगा। इसकी वजह यह है कि ब्रिटिश इंग्लिश के अंदर, इंग्लैंड के अंदर जो इंग्लिश बोली जाती है, जो आरपी, जो रिसीव प्रोनाउंसिएशन स्टैंडर्ड है, उसके अंदर Future Continuous का पैसिव नहीं बनाया जाता। अमेरिकन्स बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, मैं सिर्फ एक टेंस बोल के उसका फार्मूला बता दूंगा। Futurecontinuoustense में इस तरह के जुमले होते हैं कि बाबर आज़म छक्का लगा रहा होगा, तो ये ट्रांसलेट ऐसे होगा, सब्जेक्ट लगेगा, विल बी या शैल बी लगेगा, वर्ब की पहली फॉर्म लगेगी, आईएनजी लगेगा और उसके बाद रिमेनिंग पार्ट हो जाएगा। शैल का इस्तेमाल आई और वी के साथ होगा और विल का इस्तेमाल इसके अलावा जितनी चीज़ें होंगी उसके साथ होगा। अगर कॉन्ट्रैक्शन आ जाएगी तो शैल विल को हटा देंगे, हम कॉन्ट्रैक्शन इस्तेमाल करेंगे, वो मैं बाद में बताता हूँ कैसे। बाबर आज़म छक्का लगा रहा होगा, Babar Azam will be hitting a six. और आपको पता है कि negative बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाते हैं, interrogative बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब स्टार्ट में ले जाते हैं, interrogative negative बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब स्टार्ट में लगाते हैं, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाते हैं। अभी देखिएगा, मैं इन तीनों को बोल देता हूँ, आपको इस फार्मूला के तहत समझ आ जाएगी। बाबर आज़म छक्का नहीं लगा रहा होगा, Babar Azam was not hitting a six. क्या बाबर आज़म छक्का लगा रहा होगा? Will Babar Azam be hitting a six? Babar Azam क्यों छक्का नहीं लगा रहा होगा? Why will Babar Azam not be hitting a six? तो इस तरीके से हमारे पास futurecontinuoustense बनते हैं। अमेरिकन इस तरीके से बनाते हैं कि मिसाल के तौर पर मकान बेचा जा रहा होगा, house will be being sold. ठीक है जी, इसके अंदर थर्ड फॉर्म लगा देते हैं, लेकिन ब्रिटिश के अंदर नहीं बनाया जाता, इस वजह से हमने उस पर ज़्यादा बात नहीं की। हमारे यहाँ ज़्यादातर सब कॉन्टिनेंट में और कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के अंदर ब्रिटिश इंग्लिश या आरपी ही चलती है। उम्मीद है कि हमारा आज का लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल साबित हुआ होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हमारी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।